तो यार रसलमेनिया के बाद से WWE के अंदर चीज़ें उतनी ज़्यादा अच्छी रही नहीं। इसकी वजह आप लोग क्या मानते हो? अब देखो यार, यहाँ पे मैं व्यूअरशिप के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ एज अ व्यूअर आप लोगों का जो इंटरेस्ट है WWE के अंदर वो रसलमेनिया के बाद से कितना कम हुआ है। अब देखो यार, मैं अगर अपने ओपिनियन की बात करूँ तो मैं कुछ ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा जिनकी वजह से मुझे ऐसा लगता है कि फैंस का जो इंटरेस्ट है वो थोड़ा सा तो कम हुआ है। आप लोग बताना यार अगर मैं कहीं पे गलत हूँ तो। इसमें यार सबसे पहली और सबसे बड़ी जो वजह मुझे लगती है वो है रसलमेनिया के बाद से ही बड़े बड़े सुपरस्टार्स का WWE से एकदम गायब हो जाना। आप खुद देखो यार, रसलमेनिया के ठीक बाद Roman Reigns छुट्टी पर चले गए, सेथ रॉलिंस इंजरी की वजह से चले गए, रॉक को तो हॉलीवुड जाना ही था। नतीजा ये हुआ कि WWE के शोज पर कोई बड़ा सुपरस्टार है ही नहीं। आप खुद देख लो यार, स्मैकडाउन को तो साइड में रखो, monday night raw का तो इतना बुरा हाल है कि CM Punk और Drew McIntyre को इंजर्ड होने के बावजूद शो पर आना पड़ रहा है। दूसरी वजह जो कि मुझे लगती है वो ये है कि WWE ने जो अपने प्रीमियम लाइव इवेंट जो कि रसलमेनिया के बाद केवल एक ही हुआ है अभी तक, बैकलैश, उसमें WWE ने उतना ज्यादा एफर्ट डाला ही नहीं। वो तो वहां के फैंस ने उस शो को तगड़ा बना दिया था। एंड WWE के next premium live event King and Queen of the Ring के मैच को ही देख लो, कोडी रोड्स और लोगन पॉल का मैच जल्दबाजी में बनाया गया मैच लगता है। तीसरी वजह जो मुझे लगती है वो ये है कि भाई रसलमेनिया से पहले हमने एक ऐसी स्टोरी लाइन देखी है जो कि अपने आप में एक क्लासिक थ्रिलर और सस्पेंस से भरी हुई मूवी थी। एंड रसलमेनिया में उसके एंड हो जाने के बाद ऐसा लगा जैसे कि कुछ फैंस के लिए उस मूवी का एंड हो चुका है और अब उनके लिए WWE में कुछ भी नहीं है। तो भाई साहब ये है मेरी ओपिनियन। आप लोग बताओ यार आपके हिसाब से क्या सच में इंटरेस्ट कम हुआ है रसलमेनिया के बाद से? बाकी हम लोग बात कर लेते हैं कल होने वाली monday night raw के प्रीव्यू की। तो यार कल की जो monday night raw है वो King and Queen of the Ring से पहले आखिरी monday night raw होने वाली है। तो हमें King and Queen of the Ring के लिए सेमीफाइनल मैचेस देखने को मिलने वाले हैं। इसके अलावा और भी मैचेस हमें देखने को मिलेंगे जिसमें सबसे पहला जो मैच है वो है Sami Zayn versus Chad Gable के बीच में। और इस मैच के अंदर मुझे ऐसा लग रहा है कि इंटरफेरेंस की वजह से इस मैच का कोई रिजल्ट निकलने नहीं वाला और इंटरफेरेंस हमें देखने को मिलेगी बिग ब्रॉन्सन रीड की तरफ से, क्योंकि भाई ट्रिपल थ्रेट मैच होने वाला है King and Queen of the Ring के अंदर Sami Zayn versus Chad Gable versus Big Bronson Reed के बीच में। और बस उस मैच को हाइप करने के लिए इस मैच को डाला गया है। दूसरा जो मैच है वो हमें देखने को मिलेगा Becky Lynch versus Dakota Kai के बीच में एंड बेकी लिंच इस मैच को जीतने वाली है। इसके अलावा अगला जो मैच हमें देखने को मिलेगा वो है इयो स्काई वर्सेस लायरा वेलकेरिया के बीच में और मुझे लग रहा है कि इयो स्काई फाइनल में जाने वाली है। एंड अगला जो मैच हमें देखने को मिलेगा वो है शो का main event Gunther versus Jey Uso के बीच में और मुझे ऐसा लग रहा है कि भाई गुंथर यहाँ पर जीतने वाले हैं और फाइनल में जाने वाले हैं।